Hi everyone, welcome to digital GK classes. तो देखिए, आप सभी को पता है बिहार शिक्षक नियमावली की जो विज्ञप्ति है जारी होने वाली थी, बट इस पर केस हो चुका है। तो क्या 2023 की नियमावली रद्द होकर जो पुराना चलता आया है वैसे होगा? CTET, BTET, STET सभी अभ्यर्थी जो हैं एकजुट हो चुके हैं, तो क्या बहाली फंस सकती है? और यहीं दूसरी तरफ जो 21-23 अभ्यर्थी हैं तब तक इनका कंप्लीट हो चुका रहेगा। तो इनका क्वेश्चन आता है कि क्या हम शामिल हो पाएंगे? तो जी हाँ, आप सभी शामिल हो पाओगे। और दूसरी तरफ बीएड हो, चाहे आपने डीएलएड किया है, CTET जुलाई, सभी शामिल हो जाएंगे। बट मेन मुद्दा क्या है कि आखिर में इस पर केस क्यों हो रहा है, सारे रीजंस मैं आपको बताने वाली हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब करके प्लीज़ वीडियो को लाइक करो, क्योंकि यहाँ से आपको ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगी, टेस्ट बुक पे बहुत बड़ा ऑफर है। आप सभी लोगों को जो है 3 दिन के लिए Testbook pass pro free किया गया है। सभी इसका फ़ायदा जरूर उठाओ। लिंक इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दिया हुआ है, Testbook App डाउनलोड कर लीजिए। वहीं पर आप में से 10 लकी विनर्स को जो है Testbook pass pro free कर दिया जाएगा एक साल के लिए। कैसे मिलेगा वो अभी मैं आपको बताने वाली हूँ। सबसे पहले आपको बताना चाहूँगी कि आखिर में Testbook pass pro better क्यों हो चुका है, क्योंकि यहाँ पर सारे एग्जाम्स के आपको मॉक टेस्ट मिलते हैं, अनलिमिटेड प्रीवियस ईयर पेपर मिलते हैं, अनलिमिटेड री अटेम्प्ट आप कर पाते हो, अनलिमिटेड प्रो प्रैक्टिस मिलता है, अनलिमिटेड प्रो लाइव टेस्ट मिलता है, ठीक है। और टेस्ट बुक पास में तो आपको पता ही है केवल मॉक टेस्ट मिलता है। तो बेटर क्या हुआ, टेस्ट बुक पास प्रो। और देखिए, मैं आपको बताना चाहूँगी कि आपको पता है कि एयर वन एसएससी सीजीएल जो है, इन्होंने भी बताया कि हमने टेस्ट बुक से ही जो है एग्जाम देकर दिया, जिसका बहुत बड़ा श्रेय है टेस्ट बुक का इनकी सफलता में। वहीं दूसरी तरफ टेस्ट बुक के द्वारा जो है गिव अवे रखा गया है, जिसमें से आप में से ही दस लकी विनर्स को एक साल के लिए Testbook pass pro free कर दिया जाएगा। अब ये मिलेगा कैसे, तो इसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक Google Form मिलेगा, उस Google Form को आपको फिल करना है और वहाँ पर कोड यूज कर लेना GKCPRO, ठीक है। उस कोड को यूज करके उस फॉर्म फिल कर दीजिए, सारी डिटेल्स आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। देन आप में से ही 10 लोगों को Testbook pass pro free, pro free मिल जाएगा। और हाँ, 3 दिन की जो फ्री वैलिडिटी है उसका फ़ायदा उठाओ जमकर, टेस्ट बुक ऐप जल्दी से डाउनलोड कर लो। सबसे सबसे पहले मैं आपको यही दिखाना चाहूँगी, आपने देखा ही होगा 21/5/2023 के न्यूज़पेपर में भी निकला था। मेन चीज़ क्या है ना कि हाई कोर्ट में भी तो आपको पता है गर्मी की छुट्टी के ठीक पहले याचिका दायर, तो लिस्टिंग भी एक माह बाद ही तब आ जाएगी वैकेंसीज, तो अभी इसमें समय लगेगा, आपको पता भी है। शिक्षक वैकेंसी पहले हाई कोर्ट में केस और अब सड़क पर नियोजित शिक्षक कानूनी दाव में, में कानूनी दाव पेच में फंस सकती है शिक्षकों की भर्ती कैसे। देखिए यहाँ पर कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं जो कि मैं आपको बताना चाहूँगी। यहाँ पर ध्यान से देखो, पहला, दूसरा, तीसरा, ये मेन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हाईकोर्ट के सीनियर वकील दीनू कुमार के अनुसार 1.70 लाख शिक्षकों की भर्ती के लिए नई नियमावली बनाने के पहले पंचायत और नगर निकायों से शिक्षक बहाल करने के लिए बनी नियमावली को समाप्त नहीं किया गया। दूसरा है, तो ये है एक रीज़न। दूसरा है कि संविधान के तहत ही पंचायत और नगर निकायों को स्कूलों में शिक्षक भर्ती का अधिकार दिया गया था। नई नियमावली का ड्राफ्ट पब्लिक डोमेन में रखकर आपत्ति भी नहीं ली गई। एक ही स्कूल में दो तरह के शिक्षक होंगे।
वहीं पर दूसरा है कि नियोजित शिक्षकों से नए शिक्षकों का वेतन अधिक कैसे हो सकता है। ऐसे कई सवाल हैं जिससे नई नियमावली कानूनी दांव पेच में फंस सकती है फंस सकती है। टीईटी एसटी उत्तीर्ण अभ्यर्थी भी बिना परीक्षा ही बहाल करने की मांग कर रहे हैं और आपको पता ही है शिक्षा शिक्षा विभाग भी नेगेटिव मार्किंग के पक्ष में नहीं है। यहाँ पर देखिए नई नियमावली पर क्या है मूल आपत्ति। देखिए नियमावली 2012 व 2020 में प्रारंभिक शिक्षकों के थर्ड ग्रेड बताए गए थे बेसिक, स्नातक और मध्य विद्यालय के प्रधानाध्यापक, लेकिन 2023 की नियमावली में प्रधानाध्यापक पद का जिक्र ही नहीं है। इसे प्रमोशन से भरा जाना था। प्रमोशन का कोई प्रावधान नहीं है इस नियमावली में। सभी सीटों की सीधी भर्ती से भरने की बात, जबकि पूर्व में स्नातक ग्रेड के 50% पद प्रमोशन से भरे जाते थे। पहले से स्कूलों में बहाल शिक्षकों की फिर परीक्षा देने के लिए भी बात है। और ये देखिए यहाँ पर देखिए, ये मैं आपको दिखाना चाहूँगी। यहाँ पर जैसा कि आपको दिख रहा होगा 2006, 2012, 2020 की नियमावली। इसलिए शिक्षा विभाग के सूत्रों को कहना है कि पंचायत व नगर निकायों द्वारा 2006, 2012, 2020 की नियमावली के आधार पर शिक्षकों का नियोजन हुआ। ये सभी शिक्षक जो हैं कार्यरत हैं। नई नियमावली के तहत इन्हें भी सरकारी सेवक बनने के लिए परीक्षा देनी होगी। पुरानी नियमावली इसलिए समाप्त नहीं की गई क्योंकि ऐसा होने पर उपरोक्त नियमावलियों के आधार पर नियोजित शिक्षकों की कोटि के संचालन का प्राधिकार ही खत्म हो जाता है, तो वैधानिक संकट की स्थिति होगी। ठीक है, और यहाँ पे बोला गया कि नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा दिलाने के लिए आंदोलन जारी रहेगा। स्कूल में जो शिक्षक पंद्रह साल से पढ़ा रहे हैं, अब वे फिर से इस नियमावली के आधार पर शिक्षक बनने के लिए क्या फिर परीक्षा देंगे, क्यों देंगे? ठीक है, तो आप यहाँ पर रीज़न देख सकते हो कि पहले जो है अभी तक ये जो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है कि पहले क्या होता था ना कि आप प्रधान शिक्षक ये सारी चीज़ें जो बहाली करते थे करते थे जो पहले की नियमावली चली आ रही है, मतलब पंचायत और नगर निकायों से शिक्षक, तो अभी इसको समाप्त नहीं किया है और आपने दूसरी नियमावली जो है स्टार्ट कर दी है। तो आपको पता है कि अभी तो हाई कोर्ट जब खुलेगा तभी सुनवाई की तारीख होगी और इस पर तीन जो है केस दर्ज हो चुका है हाई कोर्ट में। अब देखते हैं कि कब ये इस पे मामला सामने आता है, क्योंकि आपको ही पता है स्टे लगने के बाद से फिर विज्ञप्ति होने में समय लगेगा। वहीं पर दूसरी तरफ ये भी मैं आपको दिखाना चाहूँगी, शनि छह जिलों के शिक्षकों ने निकाला प्रतिरोध मार्च। यहाँ पर देखिए अध्यापक नियमावली के विरोध में शनिवार को माध्यमिक शिक्षक संघ ने प्रतिरोध मार्च निकाला। इसमें मुजफ्फरपुर समेत छह जिलों के 2000 से अधिक शिक्षक शामिल हुए। बिहार माध्यमिक शिक्षा संघ के यहाँ पर सारी चीज़ें दी गई हैं कि ये लोग जो हैं दोबारा से निकले हैं। देखिए आपको पता है कि गवर्नमेंट ने तो निकाला था कि जो भी शामिल होंगे हम उसके खिलाफ कार्रवाई करेंगे, बट हाँ जी हाँ केस हो चुका है और आपको पता है छुट्टियाँ पड़ेंगी, छुट्टियों के बाद ही इस पर सुनवाई होगी, तो ये थोड़ा सा डिले होगा। भर्ती तो होगी, बहाली ज़रूर होगी, बट हाँ थोड़ा सा लेट हो सकता है, थोड़ा क्या अब तो लेट ही हो गया है। तो जो भी इक्कीस तेईस के अभ्यर्थी हैं, जो जिनका बी एड D.EL.ED है, आप टेंशन मत लीजिए, आपका तो कंप्लीट हो जाएगा, बस ये बहाली होना काफ़ी ज़रूरी है। CTET वाले इसमें शामिल होंगे। CTET, BTET, STET सभी की मांग है कि नियमावली में संशोधन होना चाहिए जैसे पहले था, नेगेटिव मार्किंग हटनी चाहिए। और भी जो नियोजित शिक्षक है उनकी अलग मांग है, सबकी अलग अलग मांग है। अब देखते हैं इसमें क्या होता है, जो भी इन्फॉर्मेशन आएगी मैं आप, आपको अपने चैनल से बताने की कोशिश करती हूँ। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.